ये देखिए फ्रेंड्स, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है ना, बिल्कुल बहुत ही मज़ेदार हमारे ये मसाला mirchi fry बन के रेडी होगा। फ्रेंड्स, इस मिर्ची की खास बात यह है कि आप इसे एक वीक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। आप एक दिन बनाएं और हफ्ते भर खाएं, और कभी भी घर में सब्जी ना हो, कुछ ना हो, इस mirchi fry के साथ आप पराठे या दाल चावल के साथ खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को शुरू करने के लिए सबसे पहले स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Desi Kitchen में, और मैं हूं ममता। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने मीडियम स्पाइसेस की ये बड़ी वाली जो मिर्ची होती है, मैंने आज उसका यूज़ किया है। उसे मैंने बहुत अच्छे से धोकर और ड्राई कर लिया है। सूखे कपड़े से मैंने पोंछ लिया है या टिश्यू पेपर से पोंछ लीजिए। उसके बाद यहाँ पे मैं बीच से ऐसे कट लगा लूँगी। तो फ्रेंड्स, आप इसे बहुत ही सावधानी पूर्वक कट लगाएं।
मैं इसे हाथ में लेकर कट लगा रही हूँ फ्रेंड्स, लेकिन आप चॉपिंग बोर्ड पे रख कर कट लगाएं, नहीं नहीं तो हाथ कट भी सकता है, तो इसलिए बहुत ही केयरफुली आप कट लगाएं। मुझे तो आदत है, मैं मुझे इजी लगा इसी तरह से, इसलिए मैं कट लगा रही हूँ। इसी तरह से करके सभी।
सभी मिर्ची को हम बीच से कट कर लेंगे। और उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स, सभी हमको हमने कट कर लिया है। अब इसके लिए हम मसाले रेडी करेंगे। तो सबसे पहले मसालों में मैं यहाँ पे दो से तीन चम्मच के करीब धनिया पाउडर ले रही हूँ। धनिया पाउडर की क्वांटिटी हम ज़्यादा लेंगे क्योंकि यही हमारा बेस होगा। उसके बाद एक चम्मच के करीब यहाँ पे हल्दी पाउडर का मैंने यूज़ किया है, तो एक चम्मच बड़ा चम्मच मैं हल्दी पाउडर ले लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं एक बड़ा चम्मच में लाल मिर्ची का पाउडर। फ्रेंड्स, जो हम मिर्ची हमने यूज़ कर रहे हैं वो बिल्कुल भी तीखी नहीं है, इसलिए की जगह पे हम यहाँ पे एक चम्मच मिर्ची पाउडर का यूज़ किया। एक एक चम्मच मैं यहाँ पे अमचूर पाउडर का यूज़ कर रही हूँ, तो भर कर हम एक चम्मच अमचूर पाउडर ले लेंगे। यहाँ पे आधा चम्मच मैंने गरम मसाला का यूज़ किया है। और उसके बाद यहाँ पे दरदरा कूटा हुआ सौंफ है फ्रेंड्स, तो वो हम दो चम्मच ले लेंगे। और उसके बाद थोड़ा सा पिंच ऑफ हींग ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने भुना हुआ जीरा का पाउडर है, आधा चम्मच वो लिया है, और कस्तूरी मेथी को मैंने क्रश करके डाल दिए हैं। और अब इन सभी मसालों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यही हमारे जो mirchi fry में है बहुत अच्छा टेस्ट और एकदम जान डाल देगा। उसके बाद हम पैन में ऑयल डाल देंगे। ये थोड़ा सा ऑयल हमने लिया है। यहाँ पे मैं मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, तो आप मस्टर्ड ऑयल में भी बना सकते हैं या फिर नॉर्मल ऑयल में भी आप बना सकते हैं। मस्टर्ड ऑयल में फ्रेंड्स mirchi fry वगैरह बहुत अच्छा लगता है, उसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो से तीन बड़े चम्मच बेसन उसमें ऐड कर दूँगी। तो पहले हम तेल को खूब अच्छे से गर्म करेंगे, उसके बाद लो फ्लेम कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें बेसन को ऐड कर देंगे और एकदम स्लो फ्लेम पे हम इसे गोल्डन होने तक हम इसे भून लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो बेसन है बहुत अच्छे से भून गया है। उसके बाद जो हमने मसाले मिक्स करके रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे मसाले, ताकि हमारे जो ये इसकी जो गर्माहट है, हम हमने जो ये बेसन भूना है उसके साथ वो भी थोड़ा सा थोड़ा सा भुन जाएगा, जिससे टेस्ट बहुत अच्छा है। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच सादा नमक लिया है और उसके बाद आधा चम्मच मैं यहाँ पे काला नमक का यूज़ कर रही हूँ। तो सभी को डालने के बाद बहुत अच्छे से हमें मिक्स कर देंगे और ये हमारा जो हम Mirchi fry में स्टफिंग करेंगे इसके लिए मसाला बना बन के ये रेडी है। उसके बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, ये जो मिर्ची है इसको हम अच्छे से बीच से आप कट करके जो हमने कट किया है उसमें उसमें हम थोड़ा थोड़ा जो ये स्टफिंग है स्टफ़ कर देंगे। और इसे बहुत ज़्यादा स्टफ़ नहीं करना है फ्रेंड्स, थोड़ा थोड़ा ही स्टफ़ करना है। तो फ्रेंड्स ये मिर्ची यहाँ पे बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है। ये जो यहाँ पे मिर्ची मिलती है, मैं यूएसए में रहती हूँ, तो इस टाइप की मिर्ची इंडिया में भी मिलती है। जो एक मीडियम साइज़ की मिर्ची मिलती है, आप उसका यूज़ करें, वो मीडियम स्पाइसेस की होती है, उसमें ये रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। आप इसे फ्राई करके रख सकते हैं, एक वीक तक स्टोर कर सकते हैं। जब भी अगर आपको सब्जी में कोई स्वाद ना आ रहा हो, मन कर रहा हो कुछ चटपटा सा खाने, तो फ्रेंड्स आप ये मसाला मिर्ची फ्राई बना के रखें और इसे खाएं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने के साथ। आप अगर एक पराठे खाने का मन हो तो इसके साथ आप तीन से चार पराठे खा लोगे, इतना ज़्यादा ये टेस्टी हमारा Mirchi fry बन के रेडी होता है। और इस तरह से करके हमने सभी जो Mirchi fry हैं स्टफ़ करके मैंने रख लिया है। अब हम थोड़ा सा इसमें मसाला मेरा बच गया था तो हमें इसे बचाना ही है फ्रेंड्स। ये देखिए, अब इसका यूज़ मैं बाद में करूँगी, मैं आपको बाद में बताती हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं फिर सरसों का तेल का ही यूज़ कर रही हूँ। एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पे सरसों का तेल लिया है मैंने। थोड़ा सा उसे हम गरम कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स गरम करने के बाद मैं इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेती हूँ। उसके बाद जो हमने मिर्ची थे उसे हम डायरेक्ट इसमें ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको ज़्यादा फ्राई पसंद है तो थोड़ा सा आप ऑयल की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा मतलब ऑयल ऑयली नहीं मतलब बनाना है, इसलिए मैंने कम ऑयल का यूज़ किया है। उसके बाद इसे बहुत अच्छे से अलट पलट कर हम इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा जो हम मसाले बचा के रखे हैं उसके ऊपर हम डाल देंगे और इसे भी इसके साथ मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे। और ये बस हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एकदम मसाला मिर्ची फ्राई बन के रेडी है। फ्रेंड्स अगर आप इसे एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर ही पसंद आएगा। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा मैं लेमन जूस ऐड कर दूँगी और इस सभी को अच्छे से मिक्स कर दूँगी और इसे बस ठंडा होने के बाद एयर टाइट कंटेनर में पैक करके आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। और जब कभी भी आपका मन हो खाने में कुछ अच्छा सा मन कर रहा हो चटपटा खाने का, एक मिर्ची आप निकालिए और बस मज़ा ही आ जाएगा। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए। अगर मेरी ये रेसिपी, मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
और ये Mirchi fry फ्रेंड्स आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। जब कभी भी घर में सब्जी ना हो, कुछ अच्छा खाने का मन हो, तो इस तरह की रेसिपीज़ आप ट्राई कर सकते हैं। ये सभी चीज़ के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ, आप इसे दाल चावल के साथ भी आप खा सकते हैं। आप इसे ट्रैवल में भी ले जा सकते हैं। और फ्रेंड्स इस ये मिर्ची बहुत ज़्यादा तीखी भी नहीं होती है कि आपको खा भी नहीं सकते हो, खाया नहीं जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत ही मज़ा आता है खाने में उसके साथ थोड़ा। फ्रेंड्स अगर आप ये खाने के साथ इसे खाते हैं तो आपके खाने का स्वाद भी दुगना हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी ये रेसिपी कैसी लगी, आपकी रेसिपी कैसी बनी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care friends.